नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point पर। आज हम बात करने वाले हैं नॉर्दर्न कोल फील्ड लिमिटेड, जो कि भारत सरकार की कंपनी है एनसीएल, उसमें भर्ती आई है डिफरेंट टाइप की 512 वैकेंसी आपके लिए आई हुई है। इसमें भारत के सभी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है इसमें आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री वाले कैंडिडेट भर्ती होंगे। आज हम आपको इन वैकेंसी की पूरी जानकारी देने वाले हैं, पेज क्वालिफिकेशन के बारे में, सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। साथ ही हम आपको बताएंगे कि आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। तो साथ ही विज्ञप्ति जारी की है एनसीएल ने, एम्प्लॉयमेंट notification जारी किया है सुपरवाइजरी और टेक्निकल पोस्ट के लिए। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की तो सुपरवाइजरी पोजीशन में Assistant Foreman की भर्ती आई हुई है। इसमें पहली भर्ती है E&T की, जिसके लिए आप 10th पास हो, आपके पास डिप्लोमा हो या फिर डिग्री हो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में। तो या तो आपके पास डिप्लोमा हो कम से कम 3 साल का, या फिर डिग्री हो आपके पास, यानी बी बी टेक हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। Assistant Foreman के लिए आपके पास डिप्लोमा हो या फिर डिग्री हो मैकेनिकल में, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें टेक्नीशियन की, तो टेक्नीशियन के लिए Technician Fitter की जो वैकेंसी आई है वहाँ पे आप 10th पास होनी चाहिए, आपके पास 2 साल की आईटीआई आपने कर रखी हो Fitter ट्रेड में और आपके पास 1 साल की अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए। वहीं जो कैंडिडेट Electrician के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं वो 10th पास हों और उन्होंने 2 साल की आईटीआई कर रखी हो Electrician में, साथ ही 1 साल की अप्रेंटिसशिप उनके पास होनी चाहिए। आईटीआई, एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों से मान्य की गई है। अगर हम बात करें Turner ट्रेड में, तो Turner ट्रेड में आपके पास 2 साल की आईटीआई हो 10th के बाद और 1 साल की अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए। वही Machinist के लिए भी आपने आईटीआई कर रखी हो Machinist ट्रेड में और आपके पास अप्रेंटिसशिप हो। Welder ट्रेड की बात करें तो आपके पास आईटीआई हो Welder ट्रेड में और आपके पास 1 साल की अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए। 10th पास होना सभी में अनिवार्य है और एससीवीटी एनसीवीटी दोनों टाइप की आईटीआई अलाउ की गई हैं। एक बात और हम आपको बता दें कि जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है वो 25/8/2020 तक होनी चाहिए। साथ ही एज लिमिट भी 25/8/2020 को काउंट की जाएगी। और जहां सुपरवाइजरी पोजीशंस हैं वहां पे हायर लेवल वाले कैंडिडेट को अलाउ किया गया है, लेकिन जो टेक्नीशियन की वैकेंसी है वहां आपके पास 10th के बाद आईटीआई होना अनिवार्य है। और जिन कैंडिडेट ने डिस्टेंस लर्निंग पार्ट टाइम या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई क्वालिफिकेशन प्राप्त करी है वो एलिजिबल नहीं है, रेगुलर फुल टाइम वाले ही अलाउ किए गए हैं। अब बात कर लेते हैं वैकेंसी कितनी कितनी आई है। तो Assistant Foreman E&T के लिए वैकेंसी आई है आपकी 7। वहीं मैकेनिकल में 2 टाइप की वैकेंसी है, एक्सकेवेशन में और इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल में। तो एक्सकेवेशन की वैकेंसी 47 है और मैकेनिकल यानी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की आई है 25, और इन दोनों के लिए क्वालिफिकेशन सेम ही रहने वाली है, सिर्फ डिपार्टमेंट का अंतर है। इसी तरीके से आईटीआई वाले जो कैंडिडेट हैं उनकी Fitter की वैकेंसी में एक्सकेवेशन की 125 है, वहीं ई एंड एम की 24 वैकेंसी है। Electrician में एक्सकेवेशन की 33 है और ई एंड एम की 141 वैकेंसी है। Turner में एक्सकेवेशन की 16 वैकेंसी है और ई एंड एम की वैकेंसी है 3।
अगर हम बात करें Machinist की, तो Machinist में एग्जीबिशन की आठ वैकेंसी है, ई एंड एम में कोई वैकेंसी नहीं आई है। वही Welder में बासठ वैकेंसी आई है एग्जीबिशन की और ई एंड एम की है इक्कीस वैकेंसी। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो एग्जीबिशन की वैकेंसी है और ई एंड एम की है, ये सब डिपार्टमेंट अलग अलग हैं, बाकी क्वालिफिकेशन सेम ही रहने वाली है और एक ही फॉर्म इनके लिए भरा जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि जहाँ Assistant Foreman की भर्ती आई है वहाँ पे डिग्री कौन कौन सी अलाउ है। तो देखो, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग हो आपके पास, या फिर डिग्री हो इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में। इसी तरीके से मैकेनिकल वालों के लिए डिप्लोमा हो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर डिग्री हो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। बाकी जो एलाइड ब्रांचेज होती हैं वो एलिजिबल नहीं हैं। अब बात कर लेते हैं कि आपको सैलरी कितनी मिलेगी जब आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। जब तो देखो, ट्रेनिंग होगी आपकी एक साल की और ट्रेनिंग के दौरान आपको फोरमैन को इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपये पर मंथ मिलेंगे। उसके बाद उनको परमानेंट कर दिया जाएगा। वहीं जो कैंडिडेट Assistant Foreman Mechanical के लिए अप्लाई करेंगे उनकी दो साल की ट्रेनिंग रहेगी और दो साल तक उनको इकतीस हज़ार रुपये महीने मिलेंगे। वहीं टेक्नीशियन की जो वैकेंसी है वहाँ पे आपको लगभग इकतीस से लेकर बत्तीस हज़ार रुपये महीने मिलेंगे एक साल तक, और उसके बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की, तो एज लिमिट रहने वाली है अठारह से लेकर तीस साल, जो कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट को काउंट होगी। बाकी जो एस सी एस टी वाले हैं उनको पाँच साल की, ओबीसी वालों को तीन साल की और पीएच कैंडिडेट को दस साल की छूट दी जाएगी। अगर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो एप्लीकेशन फ़ीस पाँच सौ रुपये है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए। बाकी S C S T P H ex को कोई भी फी पे नहीं करनी है। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन के लिए आपका सौ अंकों का एक पेपर आएगा, रिटन टेस्ट आपका होगा और रिटन टेस्ट में दो पार्ट होंगे। सत्तर नंबर का आएगा आपका सब्जेक्ट का, जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। तीस नंबर की आएगी आपकी मेंटल एबिलिटी, रीजनिंग एप्टीट्यूड, इसके सवाल आपसे पूछे जाएंगे। और जो पेपर होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप आपका रहने वाला है, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में आएगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। आपके सिंगरौली एमपी और सोनभद्र यूपी में एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। अगर हम बात करें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की, तो जनरल वालों को पचास नंबर, वहीं S S T ex serviceman O B C P H को चालीस नंबर सौ में से कम से कम लाने होंगे। अब बात कर लेते हैं आवेदन करने की। एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन, आप N C L C I L पे जाके वहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। तीन अगस्त से पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर फीस का पेमेंट करेंगे, फिर अप्लाई करेंगे, उसके बाद फॉर्म सबमिट कर देंगे। फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण दिनांक की, तो ऑनलाइन फॉर्म की स्टार्टिंग की डेट है तीन अगस्त, लास्ट डेट है पच्चीस अगस्त। आप तीन अगस्त से लेकर पच्चीस अगस्त तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप फ़ोन नंबर जीरो सात आठ जीरो पाँच पच्चीस पैंसठ तिहत्तर या फिर email ID R E C T T dot N C L at the rate coal India dot in पर संपर्क कर सकते हैं। साथियों, मैं उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप नए हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में। धन्यवाद।